हर खबर पर है हमारी पहली नजर उत्राखंड की बुलंद आवाज आप देख रहे हैं न्यूस पोटल उत्राखंड विधान सबा चिनाव अंतिम दोर में चल रहा है 12 भरवरी की सम चिनावी शोर थम जाएगा वही राजितिक पार्टियों के स्टार प्रशारक लगातार लोगों से चन संपर्ख और सभाएकर अपने अपने प्रत्याशियों की जीत का दावा कर रहे हैं इसी कड़ी में आज बीजेपी की राश्टिय परवक्ता साजीय इलमी मंगला और विधान सबा पहुँची जहां उन्होंने कांग्रेस और बस्पा प्रत्याशियों पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा इस विधान सबा में सिर्फ काजी और हाजी राज कर रहे हैं इसलिए अब जनता भी परिवर्तन चाहती है साथ ही उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में वोट देने की अपील की और कहा कि मंगला और विधान सबा की जनता एक बार बीजेपी वर भरोसा जता है तो वह अंदूसरी पार्टियों को भूल जाएंगे मंगला और की हालत में देख रही हूँ और यह दोनों भी पार्टियों बदलते रहते रहते हैं कॉंग्रेस से बसपा से खुटक खुटक के यहां से बहां जाते रहते हैं तो इन्होंने अपने घर बरे हैं और लोगों के हाला देखिए वही सेम ओल्ड मजभ़भ की राजवी ती तो मैंने लोगों से यही कहा कि अपना कौन होता है, मजभब के आप लोग बात करते हैं, अपना वो होता है चो अपनों के लिए काम करता है, तो मैं वही उनसे कह रही हूँ कि आप मौका तो दीजे बीजेपी को, तके आपके आपके घरक में आप पोट जाए आपका, तो पड़े लिखे और आएटी से के इंजिनियर देनेश पवार जी हैं, उनको आप मौका तो दीजे और मैं इसलिए कहने आई हूँ, मैंने का आज इतना जरूरी बात में कहने आई हूँ, कि हर एक मुसल्मान वही चाहता है जो एक हिंदू चाहता है, क्योंकि चाहे रोजगा हो या तालीम हो, उसका कोई मजभ नहीं होता है, तालीम तालीम है, तरक्की तरक्की है, दोनों के लिए बराबर है, इसलिए मैंने कहा है कि पहली बार आप जब आप बोट डालने जाएं तो आप सोची आपके घर के लिए पायते मन क्या है, बच्चों के लिए, तो मैंने अफसोज हो रहा है 20 साल से कुछ नहीं हुआ दो परिवार और सिर्फ थाने की पॉलिटिक्स हो रही है बेचार लोगों को पकड़ो और वही सेम ओल्ड पॉलिटिक्स होते रहो अब प्रवेस्ट इस तरह को नहीं तो आप मैं आती रहती हो देखी मैं राश्ट्री प्रवबकता हूं और क्योंकि अच्छे से बहुत जानते हैं हमारी पूरी टीम है बहुत से लोग है यह कैप्नेट मिनिस्टर है हमारे कट्याल जी और यह तो दो तीन मेने से यहां पे हैं और पूरी टीम कर रही है हमारी यहां पे ऐसा नहीं है मैं आए हूं खास्तोर से क्योंकि मैं पवार जी को बहुत के परिवार को बच्छी तरह से जानती हुते हैं उन्हें रिक्वेस्ट मुझे की थी तो मैं इस वचे से आई हूँ हूं पर पंजाब में तेन महीने से काम क अगर किसानों को किसी भी सरकार से कुछ मिला है तो इस सरकार से मिला है आप देखिए हमें MSP की बाते ही होती थी तो आप अगर मैं सारे आकड़े बढ़ सकती हूं आको अगर आप चाहते हैं लेकिन ना तो वो कभी लागू हूए और उनका मकसद क्या था उनका फाइदा हो